अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को डबाएं लेटिस न्यूज सबसे पहले देखने के लिए बॉलीवुड के दबंख खान यानी सल्मान खान की अपक्मिंग फिल्म रेस रिंटीन इप के मौके पर रिलीज होने को पूरी तरह तयार है और फिल्म के स्टार कास्टिस वक्त टीवी शोज पर जाकर इसका प्रमोशन करते हुए नजर आ रही है इस बीच फिल्म में एहम किदार में नजर आने वाली जैकलीन फनाडिन्स ने सल्मान को लेकर एक हैरान करने वाली बात कही है जैकलीन ने सल्मान खान की तारीफ करते हुए कहा कि वह अपने करीब लोगों को बहुत प्यार करते हैं इसके अलावा वह उनकी देखभाल और इजज़ग भी करते हैं बता दे वेस रिंग 3 से पहले जैकलीन सल्मान के साथ फिल्म किक में भी काम कर चुकी हैं लेकिन अब उन्हें सल्मान की एक चीज़ से बहुत डर लगता है जैकलीन ने कहा कि जब कोई सल्मान से पहली बार मिलता है तो उनके आसपास ऐसी एनरजी होती है जिससे कोई भी डर सकता है उन्हीं ने कहा कि सल्मान ऐसा जानकर नहीं करते हैं लेकिन उनकी शक्सियत ही ऐसी है कि एतनी सालों बाद भी उनके साथ काम करते हुए सैट पर मैं हमेशा सचेत रहती हूँ वह भले मेरे दोस्त और को स्टार हैं लेकिन मैं अभी भी बेचैन और सचेत रहती हूँ भगवान जाने न जाने क्यों जब भी ये सेट पर सल्मान के सामने होती ही तो अपने डायलोग गूर जाती ही हाला कि शूटिंग के दोरान ही ऐसा होता है और अगर हम शूट पर न हो तो हम नॉमल रहते हैं लेकिन एक बार जब आप उन्हें समझ जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि उनका दिल कितना बड़ा है सल्मान खान के साथ तेरे नाम और जैहोट जैसी फिल्मों में काम कर चुकी डेजी शाह ने कहा हाँ मैंने ध्यान दिया है कि सल्मान सर कैसे अन्यकलाकारों को खुद से ज्यादा महत्व देते हैं